नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen and Indian blog से स्वागत करती हूँ। तो सावन में बैंगन क्यों नहीं खाते, इस वीडियो में आप, आपको दी जाएगी पूरी जानकारी। और साथ ही साथ कड़ी भी क्यों नहीं खाते, क्योंकि सावन में कई खान पान की चीज़ों का सेवन करना वर्जित माना गया है, जिससे जिसके पीछे न सिर्फ धार्मिक बल्कि वैज्ञानिक कारण भी हैं। तो आइए जानते हैं कि हम सावन में बैंगन क्यों नहीं खाना चाहिए। तो सावन का महीना 22 जुलाई से शुरू हो गया है। मान्यता है कि सावन माह के दौरान कुछ चीज़ों को खाने से बचना चाहिए। अब कौन सी चीज़ें हैं जिनको बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए? एक तो सावन में कड़ी बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। इसके पीछे का कारण कड़ी में पड़ने वाली सामग्री है। जैसे कड़ी में दही का इस्तेमाल किया जाता है और दही सावन के दौरान शिव जी के ऊपर चढ़ाते हैं, इसलिए कड़ी सावन में नहीं खानी चाहिए। हालांकि इसका वैज्ञानिक आधार भी मौजूद है। विज्ञान कहता है कि सावन में मौसम बदलता है, सावन में बरसात होती है, मौसम ठंडा हो जाता है, ऐसे में ठंडी तासीर वाली चीज़ें नहीं खानी चाहिए। दही भी ठंडा होता है और वह आपको बीमार कर सकता है, इसलिए सावन में कड़ी खाने से बचना चाहिए। अब दूसरी बात जो मेन पॉइंट है, मैं आपको बता देती हूँ कि सावन में बैंगन भी बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। Do not brinjal in sawan. Sawan में बैंगन इसलिए नहीं खाया जाता है क्योंकि इसमें जीव होता है। बैंगन में बारिश के दौरान कीड़े पैदा हो जाते हैं। धार्मिक दृष्टि से जीव हत्या का पाप कहलाता है। वही साइंस में यह स्वास्थ्य के हिसाब लिहाज से भी उचित नहीं है। और सावन में जो दूध से बने हुए प्रोडक्ट है वो भी नहीं खाने चाहिए। जैसे सावन में शिवलिंग पर दूध चढ़ाते हैं तो कच्चे दूध को भी और दही को बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए अगर आप पूजा करते हैं तो। डेयरी प्रोडक्ट को नहीं खाना चाहिए। दूसरा कारण यह है कि बारिश में डेयरी प्रोडक्ट हेल्थ ख़राब करते हैं। डेयरी प्रोडक्ट खाने से शरीर में वायु बढ़ती है और वायु बढ़ने से पेट में उल्टी, कब्ज, दस्त आदि ये सब परेशानी होती हैं। सावन में डेयरी प्रोडक्ट को खाने से बचने और सावन में नॉनवेज भी नहीं खाना चाहिए। भगवान शिव को मांसाहार का भोग सिर्फ तांत्रिक लगा सकते हैं। गृहस्थी शिव जी को सात्विक भोग लगाते हैं, सात्विक ही खाते हैं। वही साइंस कहता है कि मांसाहार खाना, तला भुना खाना, मसालेदार खाना सावन में अच्छा नहीं होता। बारिश में ऐसा खाना पेट से जुड़ी बीमारियों को जन्म देता है, इसलिए सावन में मांसाहार खाने से भी परहेज करना चाहिए। आप भी सावन के दौरान इन सब चीज़ों का खाने से बचें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। हरे कृष्णा।